ॐ परम तत्वाय नारायणाय गुरुभ्यो नमः। क्रीं क्रीं भूतनाथाय नमः। ॐ त्रीं त्रीं त्रिजटाय नमः। ॐ लीं दिव्यचेतनानन्दाय नमः। ॐ सिद्धाश्रमस्य समस्तगुरुभ्यो नमः।
जय गुरुदेव। हम लोग गुरु गीता के श्लोकों पर श्रवण मनन कर रहे हैं। कुछ गुरु गीता, कुछ संप्रदायों के गुरु गीता में इनको तीन अध्याय में कहा गया है। जो अभी तक कहा गया उसमें सब कुछ कवर हो चुका है, लेकिन कुछ श्लोकों को कुछ कुछ संप्रदायों में नहीं बोले हैं, कुछ संप्रदायों में बोले हैं। गुरुओं ने जैसा डिसाइड किया होगा उन उन संप्रदायों के। लेकिन आ, कुछ अच्छे अच्छे श्लोक हैं जो शिव जी ने बोले हैं, तो उसमें गुरु के लक्षण क्या क्या होते हैं इत्यादि कहा गया है, जो अंत में आता है। तो उन श्लोकों को मैं ज़्यादा व्याख्या नहीं करूँगी, केवल अर्थ के साथ इस सीरीज़ का उपसंहार करेंगे। अथ तृतीय अध्याय। इसमें शुरुआत होती है कि जब कहाँ से करना चाहिए, कहाँ पर बैठ करके करना चाहिए। पहले के वीडियोस में बताया गया है कि शिव जी कहते हैं, हे सुमुखी, इस जप को विष्णु जी के या शिव जी के मंदिर में, सागर या नदी तट पर, या किसी गौशाला में, या कभी किसी शुभ देवालय में, वट वृक्ष के नीचे, आंवले के वृक्ष के नीचे, बिल्व के वृक्ष के नीचे, तुलसी के वन में, किसी निर्मल स्थान पर, आम के वृक्ष के नीचे जपना चाहिए। और जप के समय पर निंदित कार्यों को नहीं करना चाहिए। स्मशान में भी इसको जप कर सकते हैं, कनक वृक्ष के नीचे इसको जप कर सकते हैं। इन सब जगहों में जप करने से इस जप में सिद्धि मिलती है। आगे उन्होंने कहा, आकल्प जन्म कोटि नाम यज्ञ तप यज्ञ व्रत तप क्रिया ता सर्वा सफला देवी गुरु संतोष मात्रतः। कि अगर केवल गुरु संतोषी हो गए, गुरु को आपने प्रसन्न कर दिया, तो आपके सारे करोड़ों जन्मों के यज्ञ व्रत तप और शास्त्रोक्त क्रियाएं ये सब गुरुदेव के प्रसन्नता मात्र से आपको सिद्ध हो जाएंगे। और <clears throat> कहते हैं जो मंद भाग्य होते हैं, जो शक्तिहीन होते हैं, जो गुरु सेवा से विमुख होते हैं, उनको तो ये चीज़ प्राप्त नहीं होती और वो घोर नरकों में पड़ते हैं। और आगे कहते हैं, विद्याधनम बलम चैव तेषां भाग्यम निरर्थकम येषां गुरु कृपा नास्ति अधो गच्छन्ति पार्वती। जिसके ऊपर गुरु कृपा नहीं है, कहते हैं वो उनको विद्या नहीं मिलता, विद्या नहीं मिलती, धन नहीं मिलता, बल नहीं मिलता, उनका भाग्य मंद निरर्थक ही चला जाता है, उनका अधपतन होता है। जिस कुल में, ये हमने पहले भी कहा था, जिस कुल में कोई गुरु भक्त पैदा होता है उसकी माता धन्य, उसका पिता धन्य, उसका गोत्र धन्य, उसका कुल धन्य, यहाँ तक कि पूरी वसुधा, पूरी धरती धन्य हो जाती है। और कहते हैं इस उसके इंद्रियां, उसके प्राण, उसके शरीर, उसका जो कुछ भी है, स्वजन, बंधु, बांधव सब धन्य हो जाते हैं कि जो जिस घर में गुरु भक्त प्रकट होता है। आगे बढ़ कुछ अच्छी अच्छी बातें कहीं रिपीटिशन है, जैसे कि ये फाइनल कंक्लूजन, गुरुर्देवो गुरु ही देव है, गुरुर्धर्मो गुरु ही धर्म है, गुरु निष्ठा परम तप, गुरु ही सब निष्ठा है, गुरु ही परम तप तप है, गुरु परतरम नास्ति त्रिवारम कथयामि ते। हे हे देवी, हे सुमुखी, मैं तीन बार तुमसे कहता हूँ, गुरु से बढ़ करके कुछ नहीं है, गुरु से बढ़ करके कुछ नहीं है, गुरु से बढ़ करके कुछ नहीं है। आगे कहते हैं, फिर से रिपीटिशन में कंक्लूजन में कहा गया कि समुद्रे वै यथा तोयम क्षीरे क्षीरम घृतम घृते घृतम भिन्ने कुंभे यथा आकाशम तथा आत्मा परमात्मनि। जिस प्रकार सागर में पानी, दूध में दूध, घी में घी, अलग अलग घटों में आकाश एक और अभिन्न है, उसी प्रकार परमात्मा और जीवात्मा एक है और अभिन्न है। तथैव ज्ञानवान जीव परमात्मनि सर्वदा एकेन रमते ज्ञानी यत्र कुत्र दिवानिशम। तो कोई ज्ञानी होता है ना, तो ज्ञानी के अंदर से ये भेद बुद्धि समाप्त हो जाती है, तो वो तो परमात्मा का दर्शन सर्वत्र करता है, रात दिन दिन परमात्मा के दर्शन में अपने गुरु में ही परमात्मा देखता है और गुरु को सब में देखता है। <laughs> उसकी द्वंद्व दृष्टि खत्म हो जाती है, द्वैत दृष्टि खत्म हो जाती है, और वो रात दिन कहते हैं आनंद विभोर रहता है, जहाँ भी रहता है आनंद विभोर होकर के ऐसे ज्ञानी सर्वत्र विचरते हैं। हे पार्वती, गुरु को संतुष्ट करने से शिष्य मुक्त हो जाता है। हे देवी, गुरुदेव की कृपा से वह आणिमादि सिद्धियां उसका भोग करता है। ज्ञानी दिन में हो या रात में हो, सदा सर्वदा समत्व में रमण करते हैं। ये आपको सिखाया अभी। इस प्रकार के महामौनी अर्थात ब्रह्मनिष्ठ महात्मा तीनों लोकों में समान भाव से गति करते हैं। आगे कहा, गुरु भक्ति ही सबसे श्रेष्ठ है, अन्य तीर्थ निरर्थक है। हे देवी, गुरुदेव के चरण कमल सर्वतीर्थमय है। तीर्थों का अगर आपको अपने गुरु के चरण में भक्ति हो गई, उनका ही चरण, उनके चरण ही तीर्थ है। कन्या भोगरता मंदाहा स्वकांतया परांगमुखा अतः परम मया देवी कथितन मम प्रिय। कहते हैं देवी, ये कुछ लोग बिल्कुल इस गुरु तत्व को नहीं समझ सकते। कौन नहीं समझ सकते? कहते हैं जो कन्या के भोग में के रत में, जो विमेनाइजिंग में है, तो उनको तो बिल्कुल नहीं समझ में आएगा। और जो परस्त्रीगामी होते हैं, अपनी पत्नी हो करके लेकिन फिर भी उनका उनका ध्यान यहाँ हुआ है, तो ऐसे जो बुद्धि शून्य लोग हैं उनको ये गुरु तत्व नहीं समझ सकता, ये परम बोध उनको नहीं प्राप्त हो सकता। और किसको प्राप्त नहीं होता? कहते हैं अभक्ते वंचके धूर्ते पा, पाखंडे नास्तिकादिषु मनसा अपि न वक्तव्या guru gita कदाचन।
इनको तो बोलना भी नहीं चाहिए, किनको? अभक्तों को। कपटी, धूर्त, पाखंडी, नास्तिक, इनको तो गुरु गीता कहना भी नहीं चाहिए, ऐसा भगवान शिव आज्ञा दे रहे हैं। एक बहुत सुंदर बात कह रहे हैं जो कलयुग के लिए एकदम फिट है मुझे लगता है। गुरुवो बहवः सन्ति <laughs> शिष्य वित्तापहारकाः तमेकं दुर्लभं मन्ये शिष्य तमेकं दुर्लभं मन्ये शिष्य दुख अपहारकम। कहते हैं शिष्य के धन का अपहरण करने वाले गुरु तो बहुत हैं, लेकिन शिष्य के हृदय का संताप हरने वाला एक गुरु भी दुर्लभ है, मैं ऐसा मानता हूँ। तो ये कलयुग में तो बिल्कुल सही है, लोग, लोग जाते हैं गुरुओं के पास, गुरु ऐसा ऐसा उनको बोलते हैं और लेकर के उनका धन भी ले लेते हैं, फिर भला भी नहीं करते। लेकिन ऐसा कोई गुरु दुर्लभ है जो शिष्य के हृदय में जो संताप हो रहा है, शिष्य ताप हारकम, शिष्य रित ताप हारकम, ऐसा कोई गुरु बहुत ही कठिन है। चातुर्यवान विवे चातुर्यवान विवेकी च अध्यात्म ज्ञानवान शुचि मानसम निर्मलम यस्य गुरुत्वम तस्य शोभते। कहते हैं ये गुरु तत्व किसमें, ये गुरुत्व किसमें शोभा पाता है? अगर आप गुरु के भक्ति कर रहे हो तो आपके अंदर वो गुण आएंगे, लेकिन वो गुरु गुण आने के लिए आपके अंदर क्या क्वालिटीज होनी चाहिए? तो कह रहे हैं जो चतुर है, जो विवेकी है, विवेकी यानी हर हाल में सही डिसीजन लेना कोशिश करके, जो अध्यात्म के ज्ञाता हों, पवित्र हों तथा निर्मल मनसा मानस वाले हों, उनमें गुरुत्व शोभा पाता है। आगे कहते हैं गुरुवो निर्मला शांताः साधवो मितभाषिणः काम क्रोध विनिर्मुक्ता सदाचारा जितेंद्रियः। गुरुओं के और क्या लक्षण होते हैं? तो शुरू कहाँ से किया था? गुरु वो होते हैं जो शिष्य के धन पे उनका नज़र नहीं है, बल्कि वो तो ये चाहते हैं कि शिष्य के दुख, शिष्य के दुख, शिष्य के हृदय में कोई संताप है वो दूर हो जाए वो। और जो विवेकी होते हैं, जो आध्यात्मिक होते हैं, उनके अंदर ये गुरु तत्व प्रकट होता है। और कहते हैं गुरु कैसे होते हैं? गुरु निर्मल होते हैं, गुरु शांत होते हैं, गुरु साधु होते हैं, साधु यानी अच्छे गुण वाले <clears throat> साधु स्वभाव के। और गुरु मितभाषी, गुरु काम क्रोध, गुरु मीठी वाणी में बात करते हैं, गुरु काम क्रोध विनिर्मुक्ता, गुरु काम क्रोध से दूर होते हैं और सदाचारी होते हैं और जितेंद्रिय होते हैं। ये गुरुओं के अंदर गुण होते हैं। अब गुरु के कुछ कुछ क्वालिटीज बताए, और भी जो गुरु गुरु हैं ये भी कवर कर लिया इन्होंने, भगवान ने। सूचकादि प्रभेदेन गुरुवो बहुधा स्मृताः स्वयं सम्यक परीक्षाथ तत्वनिष्ठम भजेत सुधी। सूचक आदि भेद से अनेक गुरु कहे गए हैं।
बुद्धिमान मनुष्य को स्वयं योग्य विचार करके त्वनिष्ठ गुरु, तत्वनिष्ठ गुरु सदगुरु की शरण लेनी चाहिए। तो गुरु तो बहुत प्रकार के हैं, आपको अपनी बुद्धि लगानी पड़ेगी और सही गुरु का शरण लेना पड़ेगा। कहते हैं वर्णजालमिदं तद् बाह्यशास्त्रं तु लौकिकं यस्मिन् देवी सबस्थं सभ्य संभ्यस्तम स गुरु सूचक स्मृतः। हे देवी, वर्ण अक्षरों, वर्ण और अक्षरों से सिद्ध करने वाले बाह्य लौकिक शास्त्रों का जिसको अभ्यास हो वह गुरु सूचक गुरु कहलाता है। तो एक गुरु होते हैं जिनको बहुत ज्ञान होता है और जो आपको बहुत नॉलेज दे सकते हैं, जैसे आपके स्कूल के टीचर हैं वो लोग भी बहुत नॉलेज देते हैं, तो ये भी गुरु के इस कैटेगरी में ही आते हैं। कुछ गुरु ऐसे होते हैं किताबी शास्त्र जो है उनको अच्छी तरह पता होता है, फिलोसफी अच्छी तरह पता होता है, तो वो भी गुरु की कैटेगरी में आते हैं, वो भी आपको देते हैं, तो वो भी गुरु ही हैं। आगे कहते हैं कुछ गुरु ऐसे होते हैं जो धर्म अधर्म का विधान क्या है वो बता सकते हैं, और वर्ण और अनु आश्रम, मतलब आप चतुर्वर्ण में कौन से वर्ण में आते हैं और कौन से आश्रम में हैं, उसके हिसाब से विद्या का प्रवचन करने वाले भी कुछ गुरु होते हैं, वे भी गुरु ही हैं। और कहते हैं कुछ गुरु ऐसे होते हैं जो मंत्र देते हैं, पंचाक्षरी इत्यादि मंत्र का उपदेश देने वाले गुरु बोधक गुरु कहलाते हैं। हे पार्वती, प्रथम दो प्रकार के गुरुओं से ये तीसरा गुरु ज़्यादा उत्तम है। तो एक गुरु है जो आपको जनरल नॉलेज दे रहा है, गुरु है, गुरु को नमस्कार है हर जगह, तो कुछ गुरु आपको नॉलेज दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। कुछ गुरु आपको धर्म अधर्म वर्ण, आप ब्राह्मण हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्षत्रिय हैं तो आपको क्या करना चाहिए, अन्य जाति के हैं तो आपको कैसे रहना चाहिए, आप गृहस्थ आश्रम में तो कैसे रहना चाहिए, ब्रह्मचर्य आश्रम और वान ब्रह्मचर्य आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम इत्यादि में आपको कैसे डील करना चाहिए, उसके क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, कोई ये भी ज्ञान देते हैं तो वो भी गुरु हैं। <clears throat> लेकिन इन दोनों गुरु से ज़्यादा ऊंचे गुरु कौन है जो आपको मंत्रों का ज्ञान देते हैं, तो वो और अच्छे गुरु हैं। अब आगे कहते हैं और भी गुरु भी यहाँ ख़त्म नहीं हुआ, अभी बहुत गुरु हैं। <laughs> कुछ गुरु ऐसे होते हैं जो मोहन, मारण, वशीकरण आदि तुच्छ मंत्रों को बताने वाले हैं। मैंने नहीं कहा, शिव जी कह रहे हैं मोहन मारणम वश्यादि तुच्छ मंत्रो पदर्शिनम मंत्रो मंत्रोपदर्शिनम निषिद्ध गुरु रीत्याहु पंडितस्तत्वदर्शिनः। कहते हैं <clears throat> मोहन, मारण, वशीकरण आदि तुच्छ मंत्रों को बताने वाले गुरु को तत्वदर्शी पंडित निषिद्ध गुरु कहते हैं। अगर ऐसे कोई गुरु आपको मिल रहे हैं, काला जादू, काला टोना और टोटके और ये मोहन मारण वश्यादि वशीकरण इत्यादि सिखा कह रहे हैं और आपसे पैसे ले रहे हैं, तुच्छ हैं वो गुरु। शिव जी कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही हूँ, शिव जी के शब्द इसलिए पढ़ के सुनाया, तो उनको तो गुरु मानना ही नहीं चाहिए। आगे कहते हैं और एक बहुत अच्छे कैटेगरी के गुरु हैं। कौन है वो? हे प्रिय, संसार अनित्य और दुख का घर है, ऐसा समझाकर जो गुरु वैराग्य का मार्ग बताते हैं वे विहित गुरु कहलाते हैं। वो अच्छे गुरु हैं जो आपको वैराग्य की तरफ ले चलते हैं। और कहते हैं उनसे भी और अच्छे कैटेगरी के गुरु, हे पार्वती, तत्वमस्यादि महावाक्यों का उपदेश देने वाले तथा संसार रूप रोगों का निवारण करने वाले गुरु कारणाख्य गुरु कहलाते हैं। जो वेदों का आपको ज्ञान दे, तत्वमसादि, तत्वमसि आदि महावाक्यानि, जो वेदों का आपको ज्ञान दे वो गुरु बहुत ही अच्छे गुरु होते हैं। और कहते हैं, और गुरु के अंदर सदगुरु का लक्षण दिया, सर्व संदेह संदोह निर्मूलन विचक्षण जन्म मृत्यु भयघ्नो यह स गुरु परमो मतः। सर्व प्रकार के संदेहों का जड़ से नाश करने में जो चतुर हैं, जन्म मृत्यु तथा भय का जो विनाश करते हैं, वे परम गुरु कहलाते हैं, सदगुरु कहलाते हैं। जो आपको मुक्ति दे दे जन्म और आपको जो नॉलेज है आपको दे दे, आपके सारे संशय को दूर कर दे, वो परम गुरु सदगुरु कहलाते हैं। और आगे कहते हैं किसको प्राप्त होते हैं ये सदगुरु? <laughs> बहुजन्म कृतात् पुण्या लभ्ये तसो महागुरु लब्ध्वा लब्ध्वामु न पुनर्याति शिष्य संसार बंधनम। बहुत पुण्य आपने अगर इकट्ठे किए, अनेक जन्मों के किए हुए पुण्यों से ऐसे महागुरु प्राप्त होते हैं। उनको प्राप्त कर शिष्य पुनः संसार बंधन में नहीं बनता, अर्थात मुक्त हो जाता है। हे पार्वती, इस प्रकार संसार में अनेक प्रकार के गुरु होते हैं। इन सब में एक परम गुरु का ही सेवन सर्व प्रयत्नों से करना चाहिए। पार्वती उवाच। अब पार्वती जी ने कहा, प्रकृति से ही मूढ़, मृत्यु से भयभीत, सत्कर्म से विमुख लोग यदि देव योग से निषिद्ध गुरु का सेवन करें तो उनकी क्या गति होती है। निषिद्ध गुरु, अब महादेव जी कहते हैं निषिद्ध गुरु यानी जिस गुरु को हमको नहीं सेवन करना चाहिए, गलत गुरु के चक्कर में फंस गए, जो शास्त्र नहीं जानते, जो मंत्र भी ठीक से नहीं जानते, लेकिन अपने शिष्यों को बस बना रहे हैं और शिष्यों को भी ज्ञान नहीं है, वो बन रहे हैं। <laughs> तो पार्वती जी ने पूछा ऐसे जो शिष्य होगा तो उनको क्या होगा, अगर ऐसे गुरु अगर ऐसे शिष्य हो गए तो क्या होगा? तो महादेव जी कहते हैं कि अगर जैसे मारण, उच्चाटन, वशीकरण वाले वो जो गुरु होते हैं, जो तांत्रिक लोग होते हैं, जो काला जादू कराने वाले तांत्रिक जो होते हैं, उनके उनको आपने गुरु बना लिया। अब ले आप उनके साथ अनुष्ठान पर अनुष्ठान करा रहे हैं, वो आपको बोलते हैं हाँ ये पैसे दे दो आप, हम आपके अनुष्ठान कर देंगे, आपका बिजनेस डाउन है हम आपका अनुष्ठान कर देंगे, आपको किसी से शादी करनी है, आपको किसी लड़की को वशीकरण करना है हम आपका कर देंगे। ऐसे जो निषिद्ध गुरु, तुच्छ गुरु कहा महादेव जी ने, ऐसे के चक्कर में आप फंसते हैं और वही वही काम करते हैं तो आपकी भी गति सही नहीं होगी। निषिद्ध गुरु का शिष्य दुष्ट संकल्पों से दूषित होने के कारण, लिखा है यहां पर, ब्रह्म प्रलय तक मनुष्य नहीं होता, पशु योनि में ही रहता है। इसलिए अगर आप कर रहे हो ऐसा तो उसको छोड़ करके माफ़ी मांग करके महादेव जी से सही रास्ते चलिए। ऐसे गुरु को फॉलो नहीं करना चाहिए, क्योंकि महादेव जी ने स्पष्ट कहा है, पशु योनि में कई कई कल्पों तक आपको रहना पड़ेगा यदि आप ऐसा काम करते हैं तो। आगे कहते हैं, हे देवी, इस तत्व का ध्यान से सुनो। मनुष्य जब विरक्त होता है तभी वह अधिकारी कहलाता है, ऐसा उपनिषद कहते हैं। अर्थात दैव योग से गुरु प्राप्त होने की बात अलग है और विचार से गुरु चुनने की बात अलग है। एक है कि आपको नेचुरली ऐसे अच्छे गुरु मिल गए और एक है विचार करके आपने गुरु चूज किया। दैव योग से मिलना थोड़ा कठिन है क्योंकि आपके पुण्य उतने जागने चाहिए। और लेकिन अब गुरु गीता पढ़ी, गुरु गीता में कुछ क्वालिटीज़ बताई और अपना खुद का विचार, अपना खुद का विवेक देखना चाहिए गुरु चुनने के पहले कि बस भीड़ जहाँ चल रही है वहाँ चलना नहीं है, सही गुरु को अपनाना है जीवन में। आगे कहते हैं भगवान, अखंड एक रस, नित्य मुक्त और निरामय ब्रह्म जो अपने अंदर ही दिखाते हैं वे ही गुरु होने चाहिए। हे पार्वती, जिस प्रकार जलाशयों में सागर राजा है उसी प्रकार सब गुरुओं में मेरा ये परम गुरु राजा है। कैसे होते हैं गुरु, परम गुरु? क्या होता है उनके अंदर गुण? मोहादि रहित, कि उनके अंदर मोह नहीं होता। मोह, काम, क्रोध, लोभ, मोह मत, ये नहीं होता गुरुओं के अंदर। शांत होते हैं, नित्य तृप्त होते हैं, किसी के आश्रय रहित अर्थात स्वाश्रयी, मतलब अपने आश्रय पे रहते हैं। उनको किसी, उनको उन, कहा ना पहले श्लोक में कहा कि शिष्य के धन से उनको कुछ लेना देना नहीं है, अपने में मस्त रहते हैं वो। शिष्य आके दे दिए, ग्रेड नहीं दिए, कोई बात नहीं है, ऐसे स्वाश्रयी। ब्रह्मा और विष्णु के वैभव को भी तृणवत समझने वाले, मतलब इतने विरक्त होते हैं कि उनको वैभव ऐश्वर्य से कुछ लेना देना नहीं, लिटरली। तो ऐसे जो गुरु होते हैं वे परम गुरु होते हैं। वो गुरु गुरु नहीं होते जो शिष्य के धन पे जिनकी ना लालच नजर रहती है। शिष्य हाँ शाखा सुत को तरसे परम गुरु परम तत्व वो कैसे परसे। अगर कोई गुरु ऐसा है शिष्य सुत शाखा को तरसे परम तत्व वो कैसे परसे, तो वो परम तत्व दे नहीं पाएगा। परम तत्व देने वाले तो गुरु इस प्रकार के होते हैं। लालच, अरे वैकुंठ का भी भोग उनको दे दो, उनको लालच नहीं है, है ही नहीं उनको। ऐसे गुरु जो होते हैं परम गुरु होते हैं। और ऐसे गुरु कैसे होते हैं? सर्वकाल और देश में स्वतंत्र होते हैं, सुखी होते हैं, अखंड होते हैं और एक रास के, एक रस के आनंद से तृप्त ही सचमुच वे परम गुरु होते हैं। द्वैत और अद्वैत से मुक्त होते हैं। उनके अंदर ये द्वैत है कि अद्वैत है, ये झगड़े, ये उनसे दूर हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने उस सत्य को अनुभव कर लिया होता है और वो सभी को वैसी रिस्पेक्ट देते हैं। तो वो नॉर्मल आदमी जैसे प्रीचिंग नहीं कर सकते हो। नॉर्मल आदमी जैसे हमारा सिद्धांत बड़ा है कि हमारा सिद्धांत बड़ा है और अपने आप को गुरु बना रहे हैं, अपने सिद्धांत को प्रूव करके। नहीं, ऐसा नहीं है। वो तो विरक्त हो जाते हैं क्योंकि उनको सिद्धांत उन्होंने एक्सपीरियंस कर लिया है। अब किससे लड़ाई करें? उनको जो दिखता है, जो लड़ने वाले, उनको लगता है कि हाँ ये लड़ रहे हैं। कभी इनको अनुभव होगा तो इन्हें एहसास होगा कि लड़ाई झगड़ा बेकार का कुछ फायदा नहीं है। तो ऐसे द्वैत और अद्वैत से मुक्त, वो अपने अनुभव रूप प्रकाश वाले अज्ञान रूपी अंधकार को छेदने वाले और सर्वज्ञ ही परम गुरु हैं। आगे कहा, ऐसे गुरु के दर्शन मात्र से क्या होता है, आप अपने आप धैर्य और शांति आ जाती है, वे परम गुरु हैं। जिस गुरु के पास आप बैठे, ऐसे मुक्त गुरु, ऐसे निर्मुक्त गुरु, लालची नहीं, धन के लालची नहीं, शिष्य ने कुछ दिया तो दिया, नहीं दिया तो उन्हें लालच ही नहीं है। ऐसे गुरु कभी दैव योग से मिल गए या आप ढूंढ रहे हैं, ढूंढते ढूंढते मिल गए, कहते हैं उनके दर्शन मात्र से आपके अंदर धैर्य, पेशेंस आ जाएगा, शांति आ जाएगी। ऐसे ये गुरु परम गुरु होते हैं जो अपने शरीर को शव समान समझते हैं। शरीर से भी उन्हें इतना ये नहीं है, पता है शरीर एक दिन मरने वाला है, एक दिन ये शरीर जलेगा, पाँच किलो का राख और एक किलो की हड्डी, यही है इस शरीर की गति। <laughs> अगर तो ये जलाया गया, नहीं तो सड़ेगा कहीं तो, और नहीं तो चील लोग आएंगे खा करके जाएंगे, खाने के बाद विष्ठा बनेगा। ये शरीर का इतना ही गति है। तो वो अपने शरीर का ये जो मैं, मेरा, मैं, मेरा, मेरा अहंकार, मैं ये हूँ, मैं ज्ञानी हूँ, मैं गुरु हूँ, ये भी नहीं रहता उनके अंदर। किस बात का अहंकार करे? गुरु तो वो तत्व है, वो केवल मेरे अंदर नहीं है, वो तो सभी के अंदर है, हर एक के अंदर है। जब उनको ऐसी दृष्टि हो जाती है, किस बात का अहंकार, ये शरीर तो जाने वाला ही एक दिन, किस बात का अहंकार? उस पाँच किलो राख का अहंकार करें कि जीते जी ये जो मलमूत्र फैक्ट्री है इसका अहंकार करें कि ये जो पसीने निकल रहे हैं इन, इन, अ, शरीर के एक एक पोर से, उसका अहंकार करें, किसका अहंकार करें? ऐसा, ऐसी उनकी सोच हो जाती है। तो जीते जी ही वो शरीर से विरक्त, जीते जी अपने शरीर को जो शव, शव समझने लगते हैं और अपने आत्मा को अद्वय जानते हैं, जो कामिनी और कंचन के मोह का नाश करता है, वे परम गुरु हैं। लस्ट और ग्रीड को जो नाश कर दिया जिन्होंने, वो परम गुरु हैं। हे पार्वती सुनो, तत्वज्ञ दो प्रकार के होते हैं, मौनी और वक्ता। ये भी भगवान ने बहुत सुंदर बात कही। हे प्रिय, इन दोनों में से मौनी गुरु द्वारा लोगों को कोई लाभ नहीं होता। कुछ गुरु ऐसे होते हैं जो चुप रहते, बोलते नहीं किसी को, कुछ भी अपने ही। तो उनसे ज़्यादातर लोगों को ऐसे लाभ नहीं होता, उनका केवल वाइब्रेशन जो है वो पूरे पृथ्वी मंडल को वो संभाले रखता है। नहीं तो इतना कलयुग है, घोर कलयुग में हम आ रहे हैं धीरे धीरे, तो ऐसे ही वाइब्रेशंस, गंदे वाइब्रेशंस है पूरे वायुमंडल में हमने छोड़ करके रखा है, लेकिन उसको फिर भी बैलेंस हो रहा है अभी भी। तो क्यों हो रहा है? क्योंकि ऐसे ऐसे मौनी महात्मा ये पहाड़ों में, गुफाओं में ध्यान कर रहे हैं, इनके वाइब्रेशन से वो पवित्रीकरण हो रहा है और धरती का बैलेंस अभी तक है। इनसे डायरेक्टली तो ऐसे कोई लाभ नहीं होता, लेकिन इनडायरेक्टली इनसे बहुत लाभ होता है। वो केव में भी बैठे वो पूरे संसार को वो लाइट देते रहते हैं। और कोई भी कहीं शिष्य है जिसकी, जिसके अंदर कोई जिज्ञासा हो, ऐसे गुरु जरूर प्रकट होते हैं उनके लिए। तो एक प्रकार के गुरु तो ये होते हैं, और एक होते हैं वक्ता। भगवान शिव ने कहा वक्ता गुरु से बहुत लोगों को फायदा होता है, क्योंकि वक्ता गुरु बोलते हैं, वो ज्ञान देते हैं, सबको देते हैं। क्योंकि भगवान ने कहा वक्ता गुरु भयंकर संसार सागर को पार कराने में समर्थ होता है। संसार में इतने लोग फंसे हुए हैं, अब हम सब लोग जाकर के केव में बैठ जाएंगे तो इनको नॉलेज कौन देगा। तो कुछ गुरु वक्ता का रोल लेते हैं, बोलते हैं और संसार में फंसे हुए लोगों को गाइडेंस देते रहते हैं। तो ऐसे गुरु, और ऐसे जो गुरु होते हैं इनको शास्त्र की, शास्त्र पता होती है, युक्ति पता होती है, तर्क पता होती है और अनुभूति होती है इनके अंदर। तो तर्क से, शास्त्र से, अनुभूति से ये लोगों का मार्गदर्शन करते हैं और सभी का संशय का छेदन करते हैं। ऐसे तो दो प्रकार के गुरु, मौनी गुरु और वक्ता गुरु। गुरु नाम जप, गुरु नाम जपे, गुरु नाम जपाद्येवी बहु जन्मार्जितान्यपि पापानि विलयं यान्ति नासि संदेहम अणवपि। हे देवी, गुरु नाम के जप से अनेक जन्मों के इकट्ठे हुए पाप भी नष्ट हो जाते हैं, इसमें अणुमात्र संशय नहीं है। सचमुच अपने गुरुदेव की, अपने गुरुदेव की सेवा करने से अपना कुल भी पवित्र होता है। गुरुदेव के तर्पण से ब्रह्मा आदि सारे देव तृप्त हो जाते हैं। स्वरूप के ज्ञान के बिना किए हुए जप तप आदि सब कुछ नहीं किए हुए के बराबर है, बालक के बकवाद के समान है। यानी कि गुरु को सेवा मतलब केवल उसको, उनको आरती दिखाना, उनको चंदा देना, उनको अगरबत्ती दिखाना और फिर उनको खाली भोग लगाना, ये तो सेवा है ही है। लेकिन अगर जो गुरु ने जो सिखाया, जो नॉलेज दिया, वो आप नहीं समझ पाए तो कहते हैं तो फिर तो फिर वो सेवा सेवा कुछ नहीं है, फिर वो वो तो बालक जैसे कुछ बोल, बोलता है ना व्यर्थ बकवाद, ऐसा ही है। तो उस गुरु की वाणी को अपने जीवन में उतारना ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। न जानन्ति परम तत्व गुरु दीक्षा परांगमुखा भ्रांता पशु समाये ते स्वपरिज्ञान वर्जिता। गुरु दीक्षा से विमुख हो रहे लोग भ्रांत हैं, अपने वास्तविक ज्ञान से रहित हैं, वे सचमुच पशु के समान हैं, परम तत्व को वे नहीं जानते। इसलिए हे प्रिय, कैवल्य की सिद्धि के लिए गुरु का ही भजन करना चाहिए। गुरु के बिना मूढ़ लोग उस परम पद को नहीं जान सकते। हे शिवे, गुरुदेव की कृपा से क्या होती है? विद्यते हृदय ग्रंथि छिन्द्यते सर्व संशयाः क्षीयन्ति सर्वकर्माणि गुरो करुण्या शिवा। गुरुदेव की कृपा से हृदय की ग्रंथि छिन्न हो जाती है, सब संशय कट जाते हैं और सर्वकर्म के जो पाप पुण्य जो भी आपके कर्म फल हैं, प्रारब्ध संचित क्रियमाण सब नष्ट हो जाते हैं, सब फल। वेद और शास्त्र के अनुसार विशेष रूप से गुरु की भक्ति करने से गुरु भक्त घोर पाप से भी मुक्त हो जाता है। दुर्जनों का संग त्याग कर पाप कर्म छोड़ देने चाहिए। जिसके चित्त में ऐसा चिन्ह देखा जाता है उसके लिए गुरु दीक्षा का विधान है। चित्त का त्याग करने में जो प्रयत्नशील है, क्रोध और गर्व से रहित है, द्वैत भाव का जिसने त्याग किया है, उसके लिए गुरु दीक्षा का विधान है। तो आप गुरु के गुरु के बताए मार्ग पे चलना चाहते हैं तो कुछ चीज़ों को आपको छोड़ना पड़ेगा। क्रोध को तो पहले छोड़ना पड़ेगा और झूठा जो अहंकार आपने पाल करके रखा है उसको तो आपको छोड़ना पड़ेगा। जब आप ये छोड़ेंगे तो गुरु की दीक्षा के लायक आप होंगे। आगे कहते हैं, जिसका जीवन इन लक्षणों से युक्त हो, निर्मल हो, जो सब जीवों के कल्याण में रत हो, उसके लिए गुरु दीक्षा का विधान है। और कोई लोग तो बहुत ही अच्छे होते हैं, वो कल्याण वैसे ही करते हैं सबका, तो ऐसे लोगों को तो गुरु दीक्षा दे देनी चाहिए। हे देवी, जिसका चित्त अत्यंत परिपक्व हो, श्रद्धा और भक्ति से युक्त हो, उसे यह तत्व सदा मेरी प्रसन्नता के लिए कहना चाहिए। तो कोई शिष्य, कोई शिष्य मतलब कोई ऐसे कुछ लोग बहुत ही अच्छे होते हैं, वेरी बहुत भक्त स्वभाव के होते हैं। ऐसे लोग यदि गुरु गीता जानना चाहते हो, गुरु से दीक्षा लेना चाहते हो, तो ऐसे शुद्ध भक्तों को दे देना चाहिए। सत्कर्म में परिपाक से शुद्ध हुए चित्त वाले बुद्धिमान साधक को ही गुरु गीता प्रयत्नपूर्वक कहनी चाहिए। तो गुरु गीता प्राप्त करने के लिए या गुरु की वाणी प्राप्त करने के लिए, गुरु दीक्षा प्राप्त करने के लिए सत्कर्म इंपॉर्टेंट है। किसको नहीं देना चाहिए? नास्तिक को नहीं देना चाहिए, कृतघ्न को नहीं देना चाहिए। कृतघ्न यानी अनग्रेटफुल पीपल। दंभी, दंभी मतलब पाखंडी, दिखाने में तो हम बड़े भक्त <laughs> लेकिन अंदर में सब कचरा भरा है दिमाग के अंदर, मौका मिले तो सबको धोखा दे दे, ऐसे नहीं। तो दंभी, शठ, कनिंग पीपल, अभक्त और विरोधी को यह गुरु गीता कदापि नहीं देनी चाहिए। स्त्री लंपट, मूर्ख, काम वासना से ग्रस्त चित्त वाले को तथा निंदक को गुरु गीता बिल्कुल नहीं देनी चाहिए। एकाक्षर मंत्र का उपदेश करने वाले को जो गुरु नहीं मानता वह सौ जन्मों में कुत्ता होकर भी चांडाल की योनि में जन्म लेता है। तो गुरु मंत्र दे रहे हैं फिर भी आप गुरु को नहीं मानते हो तो ये गति होने वाली है। नहीं चाहते ये गति तो गुरु को रिस्पेक्ट दीजिए। गुरु का त्याग करने से मृत्यु होती है।
मंत्र को छोड़ने से दरिद्रता आती है। गुरु एवं मंत्र दोनों का त्याग करने से रौरव नरक मिलता है। शिव के क्रोध से गुरुदेव रक्षण करते हैं, लेकिन गुरुदेव के क्रोध से शिव जी रक्षण नहीं करते। अतः सब प्रयत्न से गुरुदेव की आज्ञा का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। सप्त करोड़ महामंत्र विद्यमान है, सात करोड़। वे सब चित्त को भ्रमित करने वाले हैं। गुरु नाम का दो अक्षर वाला एक ही महामंत्र है। गुरु, केवल कोई गुरु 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 जाप रहा है ना, बस ये अपने आप में महामंत्र है। या हंसहा कोई बोल रहा है, वो भी अपने आप में महामंत्र है। या कोई राम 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 बोल रहा है, वो भी अपने आप में महामंत्र है। तो गुरु गुरु के अलग अलग रूप हैं। शिव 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 कोई जप रहा है, वो भी महामंत्र है। ये दो दो अक्षर के नाम है बस, इजी मंत्र, ठीक है ना? तो गुरु और शिव तो कोई अंतर नहीं, तो गुरु नाम का दो अक्षर वाला मंत्र ही अपने आप में महामंत्र है। हे देवी, मेरा यह कथन है, यह कभी मिथ्या नहीं होगा, यह सत्य स्वरूप है। इस पृथ्वी पर गुरु गीता के समान अन्य कोई स्तोत्र नहीं है। भव दुख का नाश करने वाली इस गुरु गीता का पाठ गुरु दीक्षा विहीन मनुष्यों के आगे कभी नहीं करना चाहिए। आगे कहते हैं, हे महेश्वरी, यह रहस्य अत्यंत गुप्त रहस्य है, पापियों को ये नहीं मिलता। अनेक जन्मों में किए हुए पुण्य के परिपाक से ही मनुष्य गुरु तत्व को प्राप्त कर सकता है। तो आप लोगों ने जिन्होंने पूरी गुरु गीता सुनी, इतने सारे वीडियो सीरीज बनाए गए, करीब पंद्रह, अगर आपने पूरी गुरु गीता सुनी है तो कहते हैं शिव जी आपके लिए खास करके, आप बहुत जन्मों के आपके पाप मिट गए और पुण्य आपको मिला है। पुण्य के परिपाक से ही आपको गुरु तत्व, गुरु गीता सुनाई दी है और इसी के पुण्य जितना आपका बढ़ता जाएगा उस उतना ही आपके अंदर वो गुरु तत्व उतरता जाएगा। श्री सदगुरु के चरणामृत का पान करने से और उसे मस्तक पर धारण करने से मनुष्य सर्व तीर्थों में स्नान करने का फल प्राप्त करता है। गुरु के चरणामृत का सदैव पान करना चाहिए। गुरुदेव के उच्छिष्ट को और गुरुदेव की मूर्ति का ध्यान करना चाहिए। गुरु नाम का जप करना चाहिए। ब्रह्मा, विष्णु, शिव सहित समग्र जगत गुरुदेव में समाविष्ट है। गुरुदेव से अधिक और कुछ भी नहीं है, इसलिए गुरुदेव की पूजा करनी चाहिए। गुरुदेव के प्रति अनन्य भक्ति से ज्ञान के बिना भी मोक्ष पद मिलता है। बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही। <laughs> लोग मोक्ष पद के लिए बहुत ट्राई करते हैं, कहते हैं अगर तुम्हें ज्ञान भी नहीं है ना, केवल तुम गुरु में भक्ति रखते हो और गुरु की सेवा करते हो, उतना सिंपल। कहते हैं गुरु के अंदर तो सभी बैठे हुए हैं, गुरु के कृपा मात्र से आपको वो प्राप्त हो जाएगा मोक्ष पद। गुरु के मार्ग पर चलने वाले के लिए गुरुदेव के समान अन्य कोई साधन नहीं है। सबसे बड़ी कठिनाई तो यहाँ पर यही है कि वो श्रद्धा गुरु में आना, वो सबसे बड़ी कठिनाई है। अगर वो आप पार कर गए तो बहुत सरल है। गुरु के कृपा प्रसाद से ही ब्रह्मा, विष्णु और शिव यथाक्रम जगत की सृष्टि, स्थिति और पालन और लय करने में समर्थ होते हैं। हे देवी, गुरु यह दो अक्षर वाला मंत्र सब मंत्रों में राजा है, श्रेष्ठ है। क्या मंत्र है? गुरु। बस यही मंत्र है। स्मृतियां, वेद और पुराणों का यह सार है, इसमें संशय नहीं है। मैं ही सब हूं, मुझ में ही सब कल्पित है। ऐसा ज्ञान जिनकी कृपा से हुआ है, ऐसे आत्मस्वरूप श्री सदगुरुदेव के चरण कमलों में मैं नित्य प्रणाम करता हूं। अज्ञानतिमिरान्धस्य विषयाक्रांत चेतसः ज्ञान प्रभा प्रदानेन प्रसादम कुरु मे प्रभो। हे प्रभो, अज्ञान रूपी अंधकार में अंधे बने हुए और विषयों के आक्रांत से चित्त वाले मुझको ज्ञान देकर आप कृपा का प्रकाश कर दो। इति श्री स्कंद उत्तरखंडे उमा महेश्वर संवादे श्री गुरु गीतायाम तृतीयो अध्याय। इसके साथ साथ पूरी गुरु गीता का उपसंहार होता है। और भगवान करे आप लोगों में गुरु भक्ति बढ़े और गुरु आपके जीवन में उतर जाए। और जैसी गुरु की सेवा और भजन करना चाहिए जो गुरु गीता में कहा गया, ये आपके अंदर उतरे और आपका कल्याण हो। जय श्री कृष्णा, नमः शिवाय, जय गुरुदेव।